हमारी फिल्म इंडस्ट्री में अच्छे सिंगर्स की कमी नहीं है। इंडस्ट्री में एक से बढ़कर एक दिग्गज आवाज हैं जिनकी दुनिया दीवानी है। सोनू निगम, उदित नारायण, सुनिधि चौहान, श्रेया घोषाल, शंकर महादेवन आदि कुछ ऐसे ही बेहतरीन सिंगर्स के उदाहरण हैं। इनके आवाज ने लोगों के दिलों पर एक खास छाप छोड़ी है। आवाज सुनते ही लोग इन्हें पहचान लेते हैं। अपने मेहनत की दम पर ये लोग आज एक अलग ही मुकाम पर पहुंच गए हैं। लेकिन एक कामयाब इंसान वो होता है जो अपनी कामयाबी को दूसरे के साथ बांटे और उसका फायदा दूसरों को भी पहुंचाए। अगर वह ऐसा करता है तभी सफल मायने कामयाब कहलाएगा। लेकिन बहुत कम ही लोग ऐसे होते हैं जो सफल होने के बाद दूसरों की मदद करते हैं। बॉलीवुड में भी कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जो जरूरतमंदों की मदद करते हैं। इसके अलावा कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्हें अगर दूसरों में टैलेंट दिखे तो वे उसकी सराहना करते हैं और उनके साथ काम करने की इच्छा रखते हैं। ऐसा ही कुछ हुआ सिंगर शंकर महादेवन के साथ। दरअसल हाल ही में शंकर महादेवन ने सोशल मीडिया पर एक मजदूर का गाना सुना, जिसके बाद उन्होंने उस मजदूर से मिलने और उसके साथ काम करने की इच्छा जताई। क्या है पूरा मामला, चलिए आपको बताते हैं। मजदूर के साथ काम करना चाहते हैं शंकर। बता दें, कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें एक मजदूर गाता हुआ दिखाई दे रहा है। ये मजदूर केरल का रहने वाला है और जब आप इसका गाना सुनेंगे तब आपको लगेगा कि कोई ट्रेंड सिंगर गा रहा है, लेकिन असलियत में ऐसा कुछ नहीं है। जरूरी नहीं कि जिसने संगीत की तालीम ली हो वही सुर में गा सकता है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बिना किसी तालीम के भी सुरीले होते हैं। आप वीडियो में देखेंगे कि केरल का यह मजदूर सिंगर और म्यूजिशियन शंकर महादेवन का गाना अनई काना धुनान को कैसे बेहतरीन तरीके से गा रहा है। ये गाना तमिल फिल्म विश्वरूपम का है। जब शंकर महादेवन ने गाड़ियों में सामान लोड करने वाले इस मजदूर का गाना सुना तो वे हैरान रह गए। वह गाना सुनकर इतने एक्साइटेड हो गए कि उन्होंने इस मजदूर के साथ काम करने की इच्छा जाहिर की।